चलिए welcome back once again to your own channel JUDICIOUS. आज एक नई सीरीज स्टार्ट करेंगे जिसमें बेसिकली एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट को स्टडी करेंगे जो इंडस्ट्रियल लॉ से रिलेटेड है, जिसका नाम है factories act 1948। इसको कारखाना अधिनियम 1948 के नाम से भी जाना जाता है। तो इस playlist की जो ये तीन चार लेक्चर की सीरीज होंगी इसमें कवर करना स्टार्ट करेंगे। वो है, अ, सबसे पहले तो बात करेंगे क्यों ज़रूरत पड़ी, क्योंकि factories act एक कानून है, तो किसी भी लॉ को के पीछे, उसको लाने के पीछे क्या ऐसी ज़रूरत फील हुई, उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन करेंगे। फिर क्या स्टेटेड ऑब्जेक्ट है इस factories act का, क्या, अ, क्या ऑब्जेक्टिव ये एक्सप्लिसिटली मेंशन करते हैं कि this is the prime objective behind this act. फिर factories हैं तो वर्कर्स भी होंगे वहां पर काम करने वाले, तो उनका एक कैटेगराइजेशन देखेंगे, उनके टाइप्स देखेंगे, प्राइमरीली उनकी एज के ऊपर, अ, बेस रखेंगे इस क्राइटेरिया का। फिर आ गया कुछ डेफिनेशंस जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं इस factories act के अंदर, जैसे कि डेफिनेशन डे, वीक और कैलेंडर ईयर की। हमें जनरली पता है कि what is a day, week क्या होता है, कैलेंडर ईयर क्या होता है, मगर factories act के अंदर इनका, इनको डिफाइन कर रखा है प्रॉपरली उन लोगों ने, uh, for the ease of deciding the wages which are to be paid to the, uh, workers and stuff like that. तो ये थोड़ा डेफिनेशन देखेंगे। दूसरी डेफिनेशन देखेंगे हजार्डस प्रोसेस की, क्या होते हैं ये, उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन। फिर वर्कर को डिफाइन करा जाएगा, एक फैक्ट्री की प्रॉपर जो डेफिनेशन इस एक्ट के हिसाब से है वो देखेंगे। और फिर देखेंगे एक ऑक्यूपायर ऑफ अ फैक्ट्री, वो कौन होता है, क्या होता है। जब डेफिनेशन से हम कवर कर लेंगे तो फिर कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं इस एक्ट, factories act के अंदर। प्रोविजंस किस चीज के regarding, regarding the health, regarding the safety and regarding the welfare of the workers. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है डेफिनेशंस के बाद। ऑफ कोर्स इनके बारे में स्टडी कर लेंगे maybe in the next lecture series जो उसके अंदर चलता रहेगा कंटिन्यूशन में। और फिर अगर कोई फैक्ट्री ओनर या ऑक्यूपायर या मैनेजर इन सारे प्रोविजंस को जो हेल्थ, सेफ्टी और वेलफेयर से रिलेटेड होंगे उनको फॉलो नहीं करता है तो क्या प्रोविजन है उनको पेनल्टी देने का, गवर्नमेंट किस बेस पर या किस हिसाब से उनको किस मैग्नीट्यूड की सजा सुनाती है या उनको पेनल्टी लगाती है। तो सबसे पहले बात शुरू करते हैं जरूरत क्यों पड़ी इस factories act 1948 की। देखिए, एक जमाना था जब इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा था और साथ साथ बढ़ रही थी factories का नंबर भी, factories की संख्या भी बहुत जल्दी तेज़ी से बढ़ रही थी। और ना सिर्फ़ factories की क्वांटिटी या उनका नंबर बढ़ रहा था, उन factories में काम करने वाले वर्कर्स की तादाद भी बहुत ज़्यादा हुई थी। हर कोई factories में काम करना चाह रहा था। तो इंडिया जैसी कंट्री जहाँ पर इससे पहले जो उनका जो जो इकोनॉमी का बेस था वो एग्रीकल्चर बेस्ड हुआ करता था, वहाँ पर ये चेंज आया और अब एग्रीकल्चर से फोकस शिफ्ट होके इंडस्ट्रीज़ की तरफ़ हो गया, क्योंकि हिंदुस्तान को, इंडिया को पैसे कमाने का एक नया ज़रिया मिल चुका था, वो था मैन्युफैक्चरिंग के थ्रू आप पैसा कमा सकते हैं। तो इसी वजह से इन factories में काम करने वाले वर्कर्स की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी। हर व्यक्ति, हर दूसरा आदमी factories में काम करना चाह रहा था। अब सारा खेल था सप्लाई और डिमांड का। अब जब सप्लाई इतनी ज़्यादा हो गई इन वर्कर्स की कि जो फैक्ट्री ओनर्स थे उन्होंने इन बेचारे गरीब वर्कर्स की हेल्थ, उनकी वर्किंग कंडीशंस, उनके सैलरी नॉर्म्स, उनके ओवर टाइम रूल्स, उनके वीकली हॉलीडेज, इन सब चीज़ों को नेग्लेक्ट करना शुरू कर दिया, नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया, क्योंकि इतनी तादाद में वर्कर मिल रहे थे, इनके बारे में सोच के फ़ायदा ही क्या है, तो वैसे भी इजीली अवेलेबल थे मार्केट में। तो एक तरफ़ है थी factories, दूसरी तरफ़ बेचारे वर्कर्स। अच्छा, वर्कर्स में भी देर वर विमेन, वो भी फैक्ट्री में काम कर रही हैं। चिल्ड्रन, छोटे बच्चे, वो भी फैक्ट्री में लगे हुए हैं। फिर उसके बाद जो एडोलसेंट्स होते हैं, इनके हम डिफाइन करेंगे आगे क्राइटेरिया एज में, तो वो भी यहाँ पर काम कर रहे हैं। और कैसे माहौल में काम कर रहे हैं, वैसी factories जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस चल रहा है। और ये जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस चल रहा है, ये कई जगहों पर कहीं ऐसे हैजार्डस प्रोसेस भी चल रहे हैं जो सेहत के लिए बहुत ज़्यादा डैमेजिंग है, नुकसानदायक है, मगर फिर भी सब लोग वहाँ पर काम कर रहे हैं। तो ओवरऑल जो कंडीशन थी वो ये थी कि पहला, वर्किंग कंडीशंस इन सारे वर्कर्स की, चाहे वो विमेन हो, चिल्ड्रन हो, एडोलसेंट्स हो, बहुत ज़्यादा पुअर थी। दूसरा, हॉलीडेज वेरिएबल थे, मतलब कोई फिक्स्ड हॉलीडे नहीं था। आपको अगर छुट्टी चाहिए तो आपको मांगना पड़ेगा, वैसे कोई फिक्स्ड छुट्टी है नहीं, आपको आना तो रोज ही है काम पर, राइट। फिर आ गया, अगर कोई ओवर टाइम करने की जरूरत पड़ती है, अगर ओनर फैक्ट्री का बोलता है कि आपको ओवर टाइम करना है, तो उसके कोई भी एक्स्ट्रा मनी आपको पे नहीं होगी, यानी ओवर टाइम विदाउट मनी।
फिर है हेल्थ और सेफ्टी के इशू हमेशा बने रहते थे, कोई ध्यान नहीं था ना वर्कर्स की हेल्थ का ना उनकी सेफ्टी का। वर्क प्लेस पर वो सेफ हैं कि नहीं, मशीन्स में काम कर रहे हैं, उनकी सेफ्टी, कुछ कोई सेफ्टी का वहां पर प्रोविजन नहीं था। फिर कोई वर्किंग आवर्स डिफाइंड नहीं थे कि आपको एक हफ्ते में इतना घंटे काम करना है या पर डे इतना घंटे काम करना है, कुछ नहीं। और क्योंकि फैक्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा चल रहा था, factories बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही थी बहुत जल्दी जल्दी, तो जो नए फैक्ट्री को पास करने का प्लान था वो बहुत सिस्टमेटिक तो बिल्कुल भी नहीं था। बहुत ही जल्दबाजी में गलत तरीके से factories को, नई factories के प्लान को अप्रूवल दे दिया जाता था। अब इससे परिणाम क्या हुए, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए? एक तो ऑक्यूपेशनल हैजार्ड, factories में काम करने वालों को उस ऑक्यूपेशन से रिलेटेड, अपने काम से, अपने पेशे से रिलेटेड जो है वो समस्या आने लगी हेल्थ की। फिर ओवरऑल इंडस्ट्रियल हैजार्ड्स भी सामने आने लगे। अब इसकी वजह से जो देश का टॉप पॉलिटिशियन था या जो, जो रूलिंग पावर थी, गवर्नमेंट थी, उन्होंने कहा कि नहीं, ये तो ठीक नहीं है और इससे तो इसको हमें बंद करना पड़ेगा बाय एनी मीन्स। तो इन सब चीजों का ध्यान रखने के लिए factories act लाया गया। तो आपके सामने आ रहा है कि ऑब्जेक्टिव क्या था factories act का, कि जो वर्कर्स इन factories में काम कर रहे हैं उनका एक तो एम्प्लॉयमेंट सिक्योर करा जाए, प्लस इन वर्कर्स की जो वर्किंग कंडीशंस हैं, जिन परिस्थितियों में वो फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, उनको सुरक्षित यानी सेफ और कंड्यूसिव टू वर्क बनाया जाए, मतलब कि काम करने लायक परिस्थिति उनको दी जाए, ऐसा एनवायरनमेंट दें जहां पर वो आराम से काम कर पाए। और इस उद्देश्य से factory act लाया गया और एक अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल 1949 को ये फोर्स में आया और पूरे भारतवर्ष में ये एप्लीकेबल हो गया। अब अगर एक लाइन में इसका स्टेटेड ऑब्जेक्ट देखें कहीं लिखने के लिए कि what is the object of factories act, तो factories act का ऑब्जेक्ट बस यही है कि मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न्स में, यानी कि वो सारे एस्टेब्लिशमेंट्स, वो सारे संस्थान जहां पर कुछ मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, वहां पर वर्कर्स की वर्किंग कंडीशन को कंट्रोल करा जाए, रेगुलेट करा जाए। तो इनडायरेक्टली हम ये कह सकते हैं कि ऑब्लिगेशन डालने का पर्पस था यहां पर। ऑब्लिगेशन मतलब कि जिम्मेदारी डालने का पर्पस था किसके ऊपर? सरकार के ऊपर नहीं, बल्कि फैक्ट्री के ओनर के ऊपर और फैक्ट्री के ऑक्यूपायर के ऊपर। ऑक्यूपायर की डेफिनेशन हम आगे देखेंगे अभी। इनके ऊपर ये जिम्मेदारी डालनी थी कि अब उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपने यहां काम कर रहे वर्कर्स को प्रोटेक्ट करें, उनका एम्प्लॉयमेंट सिक्योर करें, और तीसरा उन वर्कर्स की हेल्थ और सेफ्टी, खासकर जब वो काम पर हैं तो उस दौरान उसका वो ख्याल रखें। अब आगे बढ़ते हैं और वर्कर के टाइप्स को उनकी एज के अकॉर्डिंग कैटेगराइज करते हैं, उनका टाइप्स देखते हैं। तो पहला इस टेबल के थ्रू समझेंगे हम। सीरियल नंबर वन बोलता है वर्कर टाइप पहला है एडल्ट, जो कि इस एक्ट के सेक्शन टू ए में डिफाइंड है। और एडल्ट को डिफाइन कर रखा है यहां पर कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि 18 साल की उम्र पहुंच चुका है, 18 साल की उम्र क्रॉस कर चुका है, any person who has attained the age of 18 years, उसको एडल्ट बोला जाएगा। सेक्शन टू ए में उसको डिफाइन कर रखा है। फिर बात करते हैं पॉइंट नंबर टू एडोलेसेंट, जो कि सेक्शन टू बी में मेंशन्ड है इस एक्ट के। एडोलेसेंट वो व्यक्ति है जिसने कि 15 साल की एज तो अचीव कर ली है, मगर अभी वो 18 का नहीं हुआ है, 18 से उसकी कम एज कम है, उसको बोला जाएगा एडोलेसेंट, सेक्शन टू बी में मेंशन्ड है। फिर सीरियल नंबर थ्री में हम बात करेंगे चाइल्ड, जो कि सेक्शन नंबर टू सी में डिफाइंड है। चाइल्ड वो पर्सन जिसने भी 15 की एज भी अटेन नहीं करी है, 15 साल का वो नहीं हुआ है। और लास्ट हम देखेंगे जो डिफाइन कर रखा है वो है यंग पर्सन, सेक्शन टू डी में ये डिफाइंड है। और यंग पर्सन में आते हैं क्या, पॉइंट नंबर टू और पॉइंट नंबर थ्री, मतलब कि यंग पर्सन में आते हैं एडोलेसेंट और चाइल्ड, दोनों को कंबाइंड रूप से यंग पर्सन के नाम से रेफर करा गया है इस एक्ट के अंदर, जो कि सेक्शन टू डी के अंदर है। एडोलेसेंट हमें पता ही है 15 से 18 साल की उम्र के बच्चे, और चाइल्ड इज समथिंग जिसने अभी 15 की एज भी अटेन नहीं करी, तो इनको कंबाइन करके यंग पर्सन में यहां पर डिफाइन कर रखा है इस एक्ट के अंदर। अब देख लेते हैं डेफिनेशन डे की, वीक की और कैलेंडर ईयर की। तो पहले अगर बात करें डे, जो कि सेक्शन टू ई के अंदर डिफाइंड है, डे जो है वो स्टार्ट होगा मिडनाइट से और 24 घंटे की ड्यूरेशन का होगा। बिल्कुल ठीक बात है, सेक्शन टू ई में ये डिफाइंड है। सिमिलरली अगर बात करें वीक की, जो कि सेक्शन टू एफ के अंदर डिफाइंड है, वीक स्टार्ट होगा मिडनाइट ऑफ सैटरडे, मतलब सैटरडे की रात की मिडनाइट से वीक स्टार्ट हो जाएगा। सेक्शन टू एफ में मेंशन्ड है। नीचे नोट अगर आप देख पा रहे हो, यहां पर लिखा हुआ है, अगर कोई ऐसा प्लान है कि वीकली वेजेस देने हैं वर्कर्स को, मंथली नहीं वीकली अगर कुछ वेजिंग का कुछ सिस्टम कर रहे हैं, तो जो factories का चीफ इंस्पेक्टर होगा वो डिसाइड करेगा कि वीक की स्टार्टिंग वो कौन से किस टाइम से मानेंगे या कौन से डे से मानेंगे।
ठीक है, इस बारे में डिटेल में आगे डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। अच्छा, तीसरा है कैलेंडर ईयर, जो कि सेक्शन टू डबल बी में मेंशन्ड है। कैलेंडर ईयर का मतलब होता है एक 12 महीने का पीरियड जो कि शुरू होता है जनवरी माह के, जनवरी मंथ के पहले दिन से किसी भी साल के। तो ये हो गया कैलेंडर ईयर। आगे डिस्कशन को बढ़ाते हुए देखते हैं हैजार्डस प्रोसेस का डेफिनेशन, जो कि सेक्शन टू सी बी में मेंशन्ड है। हैजार्डस प्रोसेस समझने से पहले हमें समझना होगा कि जैसे घर में हम मान लीजिए कुछ कुकिंग करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर गैस पर बहुत सारी चीज़ें बन रही होती हैं, पक रही होती हैं, ऑयल भी आप वहाँ पर गर्म कर रहे हैं, आ, कोई अनियन भी आप वहाँ पर फ्राई कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा, आ, मसाले वाली चीज़ें भी वहाँ पर पक रही हैं। तो कई दफ़ा ऐसा क्या होता है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको एग्जॉस्ट ऑन करना पड़ता है, चिमनीज चलानी पड़ती हैं, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा धुआँ जो है वो गैस से निकलना शुरू हो जाता है खाने वाली चीज़ों की, कोई इनके पकने की वजह से। कई बार वहाँ पर खड़ा होना भी मुश्किल हो जाता है। तो ये तो बात वो है जब हम कुछ खाना बना रहे हैं, मतलब कोई ऐसी एक्टिविटी बहुत ज़्यादा कोई कमर्शियल एक्टिविटी नहीं है या कोई बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियल प्रोसेस वहाँ पर नहीं चल रहा, तब हमारी हालत ऐसी हो जाती है कि हमें किचन से बाहर निकल जाना पड़ता है। तो आप खुद अंदाज़ा लगाएँ कि जो वर्कर ऐसी factories में काम कर रहे होंगे जहाँ पर मान लीजिए प्लास्टिक जैसा कुछ प्रोडक्ट बन रहा है या कुछ केमिकल्स का ट्रीटमेंट चल रहा है या कोई और ऐसी मेटल्स का कुछ प्रोसेसिंग हो रही है, तो वहाँ पर किस, किस तरीके का एनवायरनमेंट होता होगा या कैसे वहाँ के वर्कर्स उस एनवायरनमेंट में काम कर पाते होंगे। तो इसको समझ के हम ये देखते हैं कि हैजार्डस प्रोसेस बेसिकली होता क्या है। कोई भी ऐसा प्रोसेस या कोई भी ऐसी एक्टिविटी जो इंडस्ट्री में कैरी आउट करी जा रही है और ये प्रोसेसेस, ये एक्टिविटी इस एक्ट के शेड्यूल में मेंशन भी है। अगर आप ये factories act देखेंगे तो इसके शेड्यूल के अंदर बाकायदा कुछ प्रोसेस के नाम वहाँ पर मेंशन्ड है जो कि हैजार्डस प्रोसेस के, की कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, तो बेसिकली हैजार्डस प्रोसेस है क्या? कोई ऐसा प्रोसेस या एक्टिविटी जो इंडस्ट्री में कंटिन्यू हो रहा है जिसको कि स्पेसिफाई भी किया गया है इस एक्ट के शेड्यूल के अंदर, जहाँ पर where unless special care is taken in handling, जहाँ पर अगर खास ख्याल नहीं रखा गया हैंडल करने में, किसको, उस प्रोसेस में यूज हो रहे रॉ मटेरियल को, उस प्रोसेस के दौरान क्रिएट हुए इंटरमीडिएट प्रोडक्ट को, या उस प्रोसेस के एंड प्रोडक्ट को, या फिर उस प्रोसेस के ड्यूरेशन में कोई वेस्ट या एफ्लुएंट अगर कोई बाहर रिलीज होता है उसको अगर स्पेशल ध्यान नहीं रखा गया then it will cause material impairment in the health of workmen engaged और कनेक्टेड इन सच प्रोसेसेस। मतलब कि अगर इनका स्पेशल ध्यान नहीं रखा गया इन सारे प्रोडक्ट्स का, जो ये raw material, intermediate product, finish product, waste या एफ्लुएंट, तो इससे मटेरियल इंपेयरमेंट हो सकता है, यानी कि अच्छी खासी मात्रा में substantial amount of loss of health हो सकता है। उस, उन वर्कर्स का, की हेल्थ के साथ यहाँ पर खिलवाड़ हो सकता है जो इस प्रोसेस में या तो एंगेज्ड है या कहीं ना कहीं इस प्रोसेस से कनेक्टेड है। ये होता है हजार्डस प्रोसेस। अब वर्कर को डिफाइन कर लेते हैं। सेक्शन 2L के अंदर ये इसकी डेफिनेशन मेंशन्ड है। वर्कर का मतलब है मींस अ पर्सन एम्प्लॉयड, कोई भी व्यक्ति जो काम पर रखा गया है, वेदर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, या तो खुद मालिक जो फैक्ट्री के मालिक हैं, ओनर हैं, ऑक्यूपायर हैं, मैनेजर है, उनके द्वारा, या फिर किसी कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा आउटसोर्स कर रखा है अगर, ठीक है, किसी कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू, विद और without the knowledge of the principal employer. मगर हाँ, अगर आपने कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू भी, अ, वर्कर को हायर कर रखा है और बाद में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है वर्कर के साथ, तो हम ये नहीं बोल सकते कि हमें तो पता ही नहीं था कि वो हमारा वर्कर भी है, क्योंकि हमने उसे डायरेक्टली तो हायर करा नहीं। नहीं, अगर वो इनडायरेक्टली भी, क्योंकि इनडायरेक्टली वो आपके कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू, आपने जो कॉन्ट्रैक्टर अपॉइंट करा है उसके थ्रू वो आपकी फैक्ट्री में वो बंदा एम्प्लॉय वर्कर एज अ वर्कर काम कर रहा है, तो आप ये एक्सक्यूज नहीं हो सकता कि नॉलेज नहीं थी हमें उसके कि वो हमारा वर्कर है। सो विद और without the knowledge of the principal employer, whether for remuneration और नॉट, वो चाहे फ्री में काम कर रहा हो आपके यहाँ, उससे मतलब नहीं है। इन एनी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस और in cleaning any part of the machinery और premises used for a manufacturing process, और ऐसी फैक्ट्री में जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस चल रहा हो, वहाँ की मशीनों को साफ करने में वो काम कर रहा हो, या फिर उस प्रीमाइसिस के अंदर, जो कि हम आगे फैक्ट्री की डेफिनेशन में देखेंगे, उस प्रीमाइसिस के अंदर वो काम कर रहा हो जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग होती हो, या कोई ऐसा काम वो व्यक्ति कर रहा हो जो कि इंसिडेंटल है या कनेक्टेड है उस मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के साथ, तो ऐसे व्यक्ति को हम वर्कर का नाम देंगे। मगर इसमें आर्म्ड फोर्सेस, जो डिफेंस फोर्सेस हैं, उनके मेंबर को इसमें हम इंक्लूड नहीं करते। तो ये एक प्रॉपर डेफिनेशन है वर्कर की। अब फैक्ट्री को और डिफाइन कर देते हैं। सेक्शन 2M के अंदर ये डेफिनेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए, फैक्ट्री की अगर बात करें, सपोज कोई प्रीमाइसेस है, कोई ये बिल्डिंग है जिसके अंदर प्रोडक्शन चल रहा है, ठीक है, और ये है इस बिल्डिंग के आसपास के एरिया को, को कवर करने वाली बाउंड्री वॉल, ठीक है। तो पूरी बाउंड्री के अंदर तो बिल्डिंग है नहीं, बिल्डिंग आपको दिख रही है लेफ्ट में है, मगर जो बाकी का ब्लैंक एरिया अंदर है वो हो गया प्रिसिंक्ट्स, यानी कि सराउंडिंग एरिया। तो फैक्ट्री में ना सिर्फ प्रीमाइसेस को हम फैक्ट्री मानेंगे बल्कि उसके सराउंडिंग एरिया जिसको प्रिसिंक्ट्स बोलते हैं उसको भी हम फैक्ट्री के अंदर ही इंक्लूड करेंगे। भाई बाउंड्री वॉल के अंदर है वो। तो कोई भी प्रीमाइसेस और उसका प्रिसिंक्ट्स जहां पर 10 या 10 से ज्यादा वर्कर पिछले 12 महीनों यानी एक साल के अंदर किसी भी दिन या continuously all throughout the year manufacturing कर रहे हो किसी चीज की with the help of power. यहां पर पावर का मतलब इलेक्ट्रिसिटी से है प्राइमरीली। तो किसी भी प्रीमाइसेस या उसके प्रिसिंक्ट्स में, उसके सराउंडिंग में 10 या 10 से ज्यादा वर्कर पिछले 12 महीनों में, अगर 12 महीनों में से किसी दिन भी अगर लाइट की हेल्प से कोई मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कर रहे हैं तो उसको बोला जाएगा फैक्ट्री। ये जो मैंने आपको समझाया यही यहां पर आपको सामने मेंशन है। Factory means any premises including the precincts यानी कि surrounding area thereof, point number 1, where on 10 or more workers are working or were working on any day of the preceding 12 months, मैंने बता दिया आपको, and in any part of which a manufacturing process is being carried on with the aid of power यानी कि इलेक्ट्रिसिटी और is ordinarily so carried on. और तो ये तो एक पार्ट हो गया, आई होप ये समझ में आया होगा आपको अच्छे से। अब इसी डेफिनेशन में, फैक्ट्री की डेफिनेशन में फर्स्ट पार्ट तो ये आपके सामने है, कुछ और चीज, एक और चीज ऐड करी गई है, वो क्या है? बाकी सब सेम है, हमारी प्रीमाइसेस भी है, प्रेसिंक्ट्स भी है। तो किसी भी प्रीमाइसेस में या उसके प्रेसिंक्ट्स में जहां पर 20 और मोर वर्कर्स, पहले हमने क्या देखा था 10 और मोर वर्कर्स, यहां पर है 20 और more workers are working for the past 12 months, बाकी चीज सेम है पिछला एक साल के अंदर, 12 महीनों के अंदर, मगर पहले क्या था with the aid of power यानी इलेक्ट्रिसिटी, यहां पर है without the aid of power, मतलब कि बिजली के बिना। ठीक है, तो इसको भी देख लेते हैं एक बार। पहली डेफिनेशन तो क्लियर थी, उसका सेकंड पार्ट ये है where on 20 or more workers are working or were working on any day of the preceding 12 months, पिछले 12 महीनों में, and in any part of which a manufacturing process is being carried on without the aid of power, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी के बिना, मतलब और किसी भी फॉर्म में एनर्जी के थ्रू वहां पर मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, चाहे वो कोई बुल पावर जनरेटर हो, मैकेनिकल एनर्जी यूज हो रही हो, इलेक्ट्रिसिटी के अलावा कोई और सोर्स ऑफ एनर्जी यूज हो रहा हो, और is ordinarily so carried on. ये डेफिनेशन है फैक्ट्री की इस एक्ट के अकॉर्डिंग। मगर ये जो डेफिनेशन मैंने अभी बताई, this definition does not include, कुछ ऐसी चीजें हैं जो इस फैक्ट्री में की परिभाषा में इंक्लूड नहीं होती, जैसे कि कोई एक माइन, जैसे कि कोल, कोयले की खदान होती है, कोल माइन वगैरह, या फिर आर्मी, नेवी या एयरफोर्स, डिफेंस फोर्सेस का, आर्म्ड फोर्सेस का कोई मोबाइल यूनिट जो कभी कहीं ऑपरेट कर रहा है, कभी कहीं ऑपरेट कर रहा है, या रेलवेज का रनिंग शेड जहां पर रेलवेज के कोचेस की मरम्मत वगैरह ये सब का काम चलता है, मेंटेनेंस वाला, वो इसमें इंक्लूड नहीं होगा। होटल्स वो इस डेफिनेशन के अंदर नहीं आएंगे, और सिमिलरली रेस्टोरेंट्स भी इस डेफिनेशन से बाहर है। अब लास्ट देखते हैं, आज डेफिनेशंस में ही खत्म करेंगे, आगे वाली सीरीज में कंटिन्यू करेंगे। Occupier of a factory section two N में मेंशन्ड है। फैक्ट्री का ऑक्यूपायर कौन होता है? तो the person who has ultimate control over the affairs of the factory provided that, मतलब ऑक्यूपायर वो व्यक्ति है जिसका अल्टीमेट कंट्रोल है फैक्ट्री से रिलेटेड जितने भी काम हैं, जितने भी मुद्दे हैं, जितने भी मसले हैं, उन सबके ऊपर, बशर्ते point number one, in the case of a firm और other association of individuals, any one of the individual partners और members thereof shall be deemed to be the occupier. अगर कोई फर्म है, फैक्ट्री किसी फर्म के नाम पर है या फिर किसी एसोसिएशन के नाम पर है जिसमें बहुत सारे इंडिविजुअल मेंबर्स हैं, तो कोई भी एक इंडिविजुअल पार्टनर या मेंबर ऐसी फर्म का, उसको हम ऑक्यूपायर ऑफ द फैक्ट्री कह सकते हैं, पहला। दूसरा, अगर ये फैक्ट्री किसी कंपनी के नाम पर है तो कंपनी के डायरेक्टर्स होंगे, तो उन डायरेक्टर्स में से कोई भी एक डायरेक्टर को हम उस फैक्ट्री का ऑक्यूपायर मानेंगे। तीसरा, अगर कोई फैक्ट्री की ओनरशिप या कंट्रोल केंद्र सरकार यानी सेंट्रल गवर्नमेंट या किसी राज्य सरकार यानी स्टेट गवर्नमेंट के पास है या किसी लोकल अथॉरिटी के पास है, तो जो व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह, मतलब अ पर्सन और persons appointed to manage the affairs of the factory, जिनको अपॉइंट करा गया है सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू कि वो उस फैक्ट्री के काम काज को देखें, या फिर कोई लोकल अथॉरिटी, जो भी केस हो, तो ऐसे व्यक्तियों को फैक्ट्री का ऑक्यूपायर कहा जाएगा। मतलब अल्टीमेटली वो पर्सन जो फैक्ट्री के काम काज के लिए रिस्पॉन्सिबल है अल्टीमेटली, चाहे फर्म के केस हो, चाहे कंपनी का केस हो, चाहे सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट ओन्ड या कंट्रोल फैक्ट्री का केस हो, जो जिसके पास भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको फैक्ट्री के काम काज देखने हैं और उन पर उसका कंट्रोल है, उसको हम ऑक्यूपायर ऑफ द फैक्ट्री कहेंगे। तो यहां पर वाइंड अप करेंगे इस सेशन को, आगे शुरुआत करेंगे इस एक्ट के अंदर बहुत ज्यादा जो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं, चाहे वो हेल्थ रिलेटेड हो, चाहे वो वेलफेयर हो, चाहे वो सेफ्टी हो वर्कर्स की, उनके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ, आगे कंटिन्यू करते रहेंगे factories act 1948 को। Thank you so much and see you in the next.